आज भादरपद शुक्रपक्ष की उदेया तिथी नवमी और गुरुवार का दिन है नवमी तिथी आज सुबह नौबच कर 26 मिनट तक रहेगी उसके बाद दश्मी तिथी लग जाएगी आज से भागवत सब्ता शुरू हो रहा है ये 2 सितंबर को समाप्थ हो जाएगा आज सुर्योदे से लेकर सुबह नौबच कर 26 मिनट तक स्थर योग रहेगा आज ही पूरा दिन पूरी रात सभी कारियों में सफलता देने वाला रव योग भी रहेगा आज दोपार 12 बच कर 37 मिनट तक जेश्ठा नक्षत्र है सित्चर्चा करेंगे आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपने बात रखने के योग की यानि की याई जैद्योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 5 सितंबर की सुर्योदे से शाम 4 बच कर 49 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार सिध्योग यानि के सारे काम बनाने वाले योग की तो आज ये योग नहीं बन रहा है आज ये योग 30 अगस्त की सुर्योदे से शाम 4 बच कर 52 मिनट तक रहेगा इस करम में आईए आप चर्चा करते हैं आज के शुम महूट यानि के फेवरिवल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूट सुबह 9 बच कर 25 मिनट से राद 10 बच कर 40 मिनट तक और राद 12 बच कर 35 मिनट से सुबह 5 बच कर 57 मिनट तक रहेगा आज नया बिजने शुरू करने के लिए कोई अच्छा महूट नहीं है अब ये महूट तक कल ही यानि 28 अगस्त की दोपार 12 बच कर 37 मिनट से एक बच कर 22 मिनट तक रहेगा अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूट 29 बच कर 25 मिनट से दोपार 12 बच कर 37 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्टिटूशन में लेंदेन करने के लिए आज कोई अच्छा महूट नहीं है अब ये महूट 29 अगस्ट की दोपार 1 बच कर 3 मिनट से शाम 4 बच कर 22 मिनट तक और शाम 6 बच कर 4 मिनट से 7 बच कर 13 मिनट तक रहेगा सीजेरियन आपरेशन कराने के लिए अच्छा महूर्ट आज सुबह 7 बच कर 31 मिनट से शुरू होकर 2 बार 12 बच कर 37 मिनट तक रहेगा अगर आपको जॉब जॉइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आज को अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 31 तारीक को सुबह 7 बच कर 40 मिनट से 8 बच कर 49 मिनट तक रहेगा अगर आज कोई मेडिकल टीटमेंट शुरू कराना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्ट दो पहर 12 बच कर 37 मिनट से शाम 4 बच कर 30 मिनट तक और शाम 6 बच कर 12 मिनट से राद 10 बच कर 40 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जूली इलेक्टो माइरेटी फील्ड को छड़ों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इसे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है इस समय में कोई विशुब कारी करने से सफलता नहीं मिलती आज रात 3 बच कर 15 मिनट पर अशुब समय रहेगा वैसे तो इसे सभी राश्यां प्रभावित होंगी लेकिन मेश, सिंग, तुला और मीन राश्यां विशेश रूप से प्रभावित होंगी जान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई विशुब कारी नहीं करना चाहिए